तो आज की इस video में हम बात करेंगे कि अगर आपका mobile number या कोई डिटेल आपकी गलत है तो हम उसको कैसे करेक्ट कर सकते हैं। मैंने लास्ट video में बताया था कि जो आपकी डिटेल है आप उसको कैसे ऑनलाइन करेक्ट कर सकते हैं आपकी कंपनी के थ्रू। आज की इस video में हम बात करेंगे अगर आपका mobile number गलत अपडेट हो जाता है, कंपनी आपका गलत नंबर डाल देती है ESIC में, तो कैसे आप उसको ठीक करवा सकते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि हम सब जानते हैं ESIC में login करने के लिए जो आपकी डिटेल रहती है, आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ वो करेक्ट होनी चाहिए और इसके अलावा आपका जो mobile number है वो अपडेटेड होना चाहिए। लेकिन कई बार क्या रहता है, आपकी जो कंपनी है आपका mobile number गलत अपडेट कर देती है, जिसकी वजह से आप अपना जो ESIC का login है उसको login नहीं कर पाते हैं। और फ्रेंड्स, अगर गलत इन्फॉर्मेशन के साथ अगर आप login करने की कोशिश करते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इंश्योर्ड पर्सन बेनिफिशियरी, यहाँ पे जाके हम login करते हैं अपने ESIC employee portal में और यहाँ पे हम साइन अप के लिए क्लिक करते हैं सबसे पहले, ताकि हम अपना जो यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर सकें। और जैसे ही मैं यहाँ साइन अप पे क्लिक करता हूँ और अपनी जो इन्फॉर्मेशन डालता हूँ यहाँ पे, और उसके बाद मैं साइन अप पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे आ रहा है entered information did not match with record, please enter correct information. तो यहाँ पे हो सकता है कि जो मेरा जन्म डेट ऑफ बर्थ है वो गलत यहाँ पे अपडेट हो रखा होगा, या फिर जो मेरा mobile number है वो गलत अपडेट हो रखा होगा मेरे ESIC रिकॉर्ड में। तो आपको यहाँ पे अगर लग रहा है कि आपका जो mobile number है वो गलत अपडेट हो रखा है तो आपको अपनी कंपनी से वो ठीक करवाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम सब जानते हैं ESIC में एम्प्लॉय खुद से कुछ नहीं कर सकता है, तो इसके लिए आपको कंपनी से अपना जो ESIC number है वो mobile number जो है ESIC में वो ठीक करवाना पड़ेगा। तो अगर आप एज ए एम्प्लॉय इस video को देख रहे हैं तो आप ये देखें कि आपका जो mobile number है वो कैसे अपडेट होता है कंपनी से, और अगर आप कंपनी से हैं और एचआर में काम करते हैं तो आप देखिए कि कैसे जो आप अपने एम्प्लॉयज़ का जो ESI ESIC number है उसमें जो डिटेल्स हैं और जो mobile number है उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, mobile number ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको जो कंपनी का login है उसमें login करना पड़ेगा। उसके लिए आपको ESIC की साइट ओपन करनी है और जैसे ही आप ESIC की साइट के होम पेज पे जाएंगे वहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एम्प्लॉयर login, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपका जो एम्प्लॉयर login का पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको अपनी कंपनी का जो यूज़र नेम और पासवर्ड है वो डाल के और कैप्चा डाल के आपको login करना है। तो यहाँ पे मैं ये कैप्चा डाल के login करता हूँ। उसके बाद देखिए जैसे ही आप login कर लेते हैं आपकी जो कंपनी का ESIC पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको कुछ पॉपअप्स दिखाई देंगे, वो आपको क्लोज करने हैं। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे एम्प्लॉय वाले सेक्शन में कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, रजिस्टर, एनरोल न्यू एम्प्लॉय। इस पे हमने ऑलरेडी video बनाई हुई है कि कैसे आप एम्प्लॉय को रजिस्टर कर सकते हैं ESIC में। दूसरा है update particulars of insured person, इस पे भी हमने ऑलरेडी ये वाली video बनाई हुई है कि कैसे आप जो इंश्योरेंस पर्सन है यानी कि जो आईपी है उसकी डिटेल्स को कैसे करेक्ट कर सकते हैं, उसका नाम, और नाम, उसका जो आपका एड्रेस है, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, डिस्पेंसरी वगैरह आप कैसे यहाँ पे ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप Mobile Number अपडेट कर सकते हैं। और आज हम इस video में बात करेंगे, ये तो है Mobile Number अपडेट करने का, लेकिन अगर Mobile Number आप डाल देते हैं और वो गलत डल जाता है तो कैसे आप उसको ठीक करेंगे। तो उसके लिए आपको इसी ऑप्शन में जाना है, update particulars of insured person. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपका नया विंडो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे जो आप देखेंगे यहाँ पे इंश्योरेंस नंबर आपको डालना है, जिस भी Employee का आपको Mobile Number ठीक करना है। तो यहाँ पे मैं वो इंश्योरेंस नंबर डालता हूँ जिसका मेरे को Mobile Number ठीक करना है। उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे Employee की डिटेल आपको दिख जाएगी, इसको सिलेक्ट करना है आपको और एडिट पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप एडिट पे क्लिक करते हैं उसके बाद आपको Employee की डिटेल्स यहाँ पे दिखाई देगी और आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, name, dispensary, personal details, address detail, nominee detail, family detail और बैंक डिटेल। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अलग से कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है जहाँ पे ये लिखा हो कि Mobile Number कैसे अपडेट करना है या कैसे चेंज करना है। जैसे यहाँ पे बैंक डिटेल का ऑप्शन आ रहा है, ऐसे मोबाइल का ऑप्शन नहीं है। तो Mobile Number इनमें से किस ऑप्शन में आपको जाके ठीक करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो एड्रेस डिटेल का ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे एड्रेस की डिटेल आ रही है, प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस। इसी में आप यहाँ पे देखेंगे Mobile Number का ऑप्शन है और यहाँ पे जो Mobile Number Employee का डला हुआ है ऑलरेडी वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अगर ये Mobile Number Employee का गलत है तो आपको एडिट पे क्लिक करना है। जैसे आप एडिट पे क्लिक करेंगे तो ये जो फील्ड है आपका ये एडिटेबल हो जाता है, आप इसमें चेंज कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे मैंने गलती से Employee का जो Mobile Number है लास्ट में एट की जगह सेवन की जगह मैंने एट कर दिया था, तो उसको करेक्ट करना है। तो अब मैं दोबारा से यहाँ पे सेवन करके और वैलिडेट Mobile Number पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो जो इनका करेक्ट Mobile Number है वो अपडेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स वैलिडेट Mobile Number पे करने के बाद आपने जो Mobile Number अपडेट किया वो अपडेट यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद आपको आई हेयर बाय डिक्लेयर पे इस पे आपको क्लिक करना है और अपडेट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अपडेट पे क्लिक करते हैं तो जो नया Mobile Number है वो आपका यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे आया है एड्रेस डिटेल अपडेटेड सक्सेसफुल, यानी कि जो ये जो Mobile Number है ये आपका अपडेट हो गया है आपका। इसके बाद आपको ये विंडो क्लोज करना है। अब आप दोबारा से एड्रेस डिटेल पे क्लिक करते हैं और आप देखते हैं कि कौन सा Mobile Number अपडेट है। तो आपको देखिए यहाँ पे जो हमने अपडेट किया था सेवन वाला वो अपडेट है और ये नॉन एडिटेबल है। अब आप इसको एडिट नहीं कर सकते हैं। अगर आपको दोबारा से चेंज करना है तो एडिट पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो ये सिंपल प्रोसेस है, आपको अपने जो ESIC मेंबर है उसका इंश्योरेंस नंबर डालना है, एडिट पे क्लिक करना है और उसके बाद एड्रेस डिटेल का जो टैब है उस पर क्लिक करके आपको जो एड्रेस का ऑप्शन है यहाँ पे आपको जो Mobile Number का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर एडिट करके आपको Mobile Number अपडेट करना है। उसके बाद आपको यहाँ अपडेट पे क्लिक करके इस विंडो को क्लोज करना है और इस तरह से आप जो Mobile Number है Employee का उसको अपडेट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, काफ़ी केस में ऐसा होता है कि Employee का Mobile Number जल्दी में गलत डल जाता है या फिर जो कंपनी है वो गलती से अपडेट कर देती है, तो उस केस में आपको अपनी कंपनी को अप्रोच करना है और अपने एचआर से अपना जो करेक्ट Mobile Number है वो अपडेट करवाना है, ताकि आप अपने ESIC में login कर पाएँ, अपना कंट्रीब्यूशन हिस्ट्री, अपना मेडिकल बेनिफिट सब कुछ आप देख सकें। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव थी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you so much friends.